Hello friends, welcome to JAI_MAA_COOKING_CLASSES। आज हम बनाने जा रहे हैं kiddi_lollipop। आप इसे किसी भी बर्थडे पार्टी में, फेस्टिवल्स में या किसी भी ओकेज़न पर बना सकते हैं। क्रिसमस आ रहा है, आप उसमें भी बना सकते हैं। इसके लिए पहले हम कुछ बिस्किट लेंगे। हमने ये चॉकलेट बिस्किट लिए हैं, आप किसी भी फ्लेवर के बिस्किट ले सकते हैं। और एक बाउल में हम आधा कप मैदा डालेंगे। इसे हम पानी डालकर एक गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। पानी हमने थोड़ा-थोड़ा करके डालना है क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी एक साथ ना डले। हमारा इसमें ये एक गिलास पानी पूरा डल जाएगा। इसे हम अच्छे से घोल लेंगे। थोड़ा सा और पानी डाल दिया हमने। गाढ़ा घोल बना लिया अब हमने इसका। अब हम इसमें दो चम्मच शहद डाल देंगे। आप चीनी भी डाल सकते हैं। हम इसको ज़्यादा मीठा नहीं करेंगे क्योंकि बिस्किट भी हमारे मीठे हैं। थोड़ा सा हम इसमें वनीला एसेंस डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम एक बिस्किट लेंगे और ये आइसक्रीम स्टिक्स ले लेंगे। इसको बिस्किट के बीच में लगा लेंगे। इस बात का आप ध्यान रखें, जब भी आप आइसक्रीम स्टिक्स यूज़ करें या तो उसे पहले एक घंटा पानी में भिगो दें या फिर फ्रीज़र में रख दें। इस तरह से हम सारी आइसक्रीम स्टिक्स बिस्किट्स में लगा लेंगे। अब हम एक स्टिक लेंगे और इसे बैटर में डिप करेंगे या इसके ऊपर बैटर डाल देंगे और इसे शैलो फ्राई कर लेंगे। बैटर आप आटे का भी बना सकते हैं, मैदे का भी बना सकते हैं और बेसन का भी बना सकते हैं। इसको हम अब फ्राई कर रहे हैं। हमने एक पैन में पहले से घी गरम करके रखा हुआ है। ये देखिए, अब हमारी ये स्टिक्स बन चुकी हैं। इन्हें हम निकाल लेंगे। इस तरह से हम सारी स्टिक्स बना लेंगे। हमारी ये lollipop स्टिक्स बिल्कुल फ्राई होकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इन्हें गार्निश करेंगे। हमने इसके ऊपर थोड़ी सी चॉकलेट सिरप और स्प्रिंकल्स इसके ऊपर डाल दिए हैं। आप किसी भी चीज़ से इसको गार्निश कर सकते हैं। बस लीजिए, बनकर तैयार है हमारी kiddi_lollipops। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमें कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं।